हेलो एवरीवन, बच्चों आज हम पढ़ेंगे क्लास थर्ड के विषय हिंदी की worksheet number ट्वेंटी वन। तो बच्चों worksheet number ट्वेंटी वन में आज हम पढ़ेंगे पाठ तेरह मिर्च का मज़ा। तो बच्चों पाठ तेरह का देखते हैं क्वेश्चन नंबर वन। नीचे दिए गए चित्रों को ध्यान से देखो और सोचो कि क्या तुमने यह खाया है, यदि हाँ तो उसका नाम क्या है और उसका स्वाद कैसा है। तो बच्चों देखते हैं नीचे कौन-कौन से चित्र हैं। तो बच्चों पहला चित्र है अंगूर का। अंगूर का स्वाद मीठा भी होता है और खट्टा भी होता है। बच्चों ये चित्र है अनार का, इसका स्वाद मीठा होता है। बच्चों ये चित्र है काली मिर्च का, काली मिर्च का स्वाद तीखा होता है। बच्चों इस चित्र में है गन्ना, गन्ने का स्वाद मीठा होता है। अब देखते हैं बच्चों अगला चित्र। ये चित्र है बच्चों मटर का, मटर खाने में मीठी होती है। बच्चों इस चित्र में है अनानास, अनानास का स्वाद खट्टा होता है। ये है लौंग, लौंग का स्वाद तीखा होता है। बच्चों चीकू है ये, चीकू का स्वाद मीठा होता है। तो बच्चों आप सभी को पता चल गया होगा कि किस फल का कैसा स्वाद होता है। अब देखते हैं बच्चों क्वेश्चन नंबर टू, सही उत्तर का चयन करो। काबुली वाले ने कितने पैसे की मिर्च खरीदी? तो बच्चों काबुली वाले ने चार आने की मिर्च खरीदी थी, तो चार आने में होते हैं पच्चीस पैसे, तो उसने पच्चीस पैसे की मिर्च खरीदी। अब प्रश्न है बच्चों मिर्च कौन बेच रहा था? तो बच्चों मिर्च कुंजड़िन बेच रही थी। अगला प्रश्न है बच्चों ऐसी चीज का चयन करो जो लाल है पर मीठा नहीं है। तो ऐसी चीज है बच्चों मिर्च, जिसका रंग तो लाल होता है लेकिन वो मीठी नहीं होती। अब देखते हैं बच्चों क्वेश्चन नंबर थ्री, समझो और लिखो। बच्चों हमें समझकर लिखना है, जैसे कि काबुली वाला किसे कहते हैं? तो काबुली वाला काबुल में रहने वाले को कहते हैं। हैदराबादी हैदराबाद में रहने वाले को। बिहारी कौन होता है? बिहार में रहने वाला। गुजराती गुजरात में रहने वाला। कश्मीरी कश्मीर में रहने वाला। गढ़वाली गढ़वाल में रहने वाला, जो कि उत्तराखंड राज्य में है। अब देखते हैं बच्चों क्वेश्चन नंबर फोर, पंक्ति को ध्यान से पढ़ो, समझो और शब्दों के अर्थ लिखो। पहली पंक्ति है मगन हुआ काबुली फली का सौदा सस्ता पाके। मगन का अर्थ है बच्चों खुश, सौदे का अर्थ है मोल या भाव। अगली पंक्ति है पर काबुल का मर्द लाल छीमी से क्यों मुख मोड़े, खर्च हुआ जिस पर उसको क्यों बिना सधाए छोड़े। बच्चों छीमी का अर्थ होता है छोटे बीजों वाली लंबी फली। मुख का अर्थ होता है मुंह और सधाए का अर्थ होता है लाभ।
अब देखते हैं बच्चों अगला प्रश्न। तीन खाने वाली चीज़ों के चित्र बनाओ जो तुमको खाने में अच्छी लगी पर तुम उसका नाम नहीं जानते। तो बच्चों ऐसी ही कुछ चीज़ों के ये चित्र हैं। आपको भी बच्चों उन चीज़ों के चित्र यहाँ लगाने हैं जो आपने खाई हैं और आपको अच्छी लगी हैं लेकिन आप उनका नाम नहीं जानते। बच्चों अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक तो बनता है, इसलिए लाइक शेयर करना ना भूलें और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.